वर्तमान में अगर दर्शकों के दिलों पर किसी शो ने राज कर रखा है तो वो शो अनुपमा ही है जिसमें जब से अनुच कपाडिया के रूप में अभिनेता गौरव खना की एंट्री हुई है तब से तो इस शो की टियार पी नीचे आने का नाम ही नहीं ले रही है जिस तरह परदे पर गौरव खना अनुपमा के हर एक मोड पर साथ देते हैं और उसके साथ जबरदस्त केमेस्ट्री शेयर करते हैं उसी तरह रियल लाइफ में भी रुपाली और गौरव में काफी अच्छी बांडिंग है जहां गौरव खना अनुपमा के हर एक शो को देख पसंद नहीं करते हैं आईए जानते हैं इस वीडियो के जरिए नमबर एक पर है संजीवनी इस लिस्ट में सबसे पहले नमबर पर शामिल है रुपाली गांगुली का मोस्ट पॉपलर शो संजीवनी जिसे गौरव खना देखना सिर्फ इसलिए पसंद नहीं करते हैं क्योंकि जब रुपाली शो में काम कर रही थी तो मेकर्स ने इनकी काफी अमाउंट में सैलरी नहीं दी थी जिसकी वज़े से रुपाली को बहुत बुरा लगा था और इसलिए जब उन्होंने ये बात गौरव को बताई तो गौरव को भी काफी बुरा लगा कि इतनी मेहनत करने के बाद भी रुपाली को इनकी मेनत का फल नहीं मिला, जिसकी वज़े से गौरव के दिल में भी शो मेकर्स के साथ शो के लिए भी नफरत भर गई, इसलिए वो शो को देखना पसंद नहीं करते हैं, नमबर दो पर है परवरिश, पाली गांगुली के सबसे पसंदीदा टीवी शोज में से एक परवरिश भी उन्हीं शोज में से एक है जिन्हें गौरव करना देखना पसंद नहीं करते हैं, और वो इसलिए क्योंकि जैसा की सभी जानते हैं कि इस शो में रुपाली गांगुली ने पिंकी की भूमे का निभाई थी, जिनकी आक्टिंग तो शो में लावा श्वेता तिवारी भी थी, जिनकी आक्टिंग को हमेशा ही रुपाली से कंपेर किया जाता था और उनसे बहतर बताया जाता था, जिसके चलते गौरव इस शो को देखना पसंद नहीं करते हैं, नमबर तीन पर है सारा भाई वर्सेस सारा भाई साल 2004 में आया पर लाया गया था, जिसे भी दर्शकों ने काफी पसंद किया, वहीं अगर बात करें कि गौरव इस शो को देखना पसंद क्यों नहीं करते, तो आपको बता दें कि दरसल शो में गौरव खना भी काम करना चाहते थे, जिसके लिए इन्होंने मेकर्स से बात भी की थी, पर म आकरी नाम शो आपकी अंतरा भी शुमार है, जिसमें रुपाली ने अनुराधा की भूमे का निभाई थी, आपको बता दें कि यूँ तो इस शो में रुपाली काफी अच्छी आक्टिंग करती नजरा रही थी, पर इसके बावजूद शो में आगे चलकर इनके किरदार की डेथ हो जाती है, जिसकी वज़े से गौरव को काफी जादा बुरा लगा था, कि अनुपमा की इतनी अच्छी आक्टिंग के बावजूद उन्हें इस शो में काफी कम ही दिखाया गया, और इसी लिए ये इस शो को देखना ही पसंद नहीं करते हैं, तो दोस्तों क्या और मज़ेदार खबरों को देखने के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें